गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स मैं सुमन यूटूब चेनल इंडिया ओल्डेज में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ आज हम इस वीडियो में धक्सिर पूर्वी एस्वया में भारती सेंस करती का विवरण नामक टोपिक के बारे में जानकर प्राप्त करेंगे तो देखेगा इस वीडियो से देखने से पहले बता देना चाहती हूँ कि हम लोगों ने जो आपका प्राचिन कालीन भारत में जो चीन के साथ कैसे सम्मन थे हमारे और तब दिबत के साथ कैसे सम्मन थे इन सब बातों के बारे में पढ़ लिया है तो आप प्लेलिस्ट में जाके और ये वीडियोज देख सकते हैं तो ये दिया आपने इंडिया ओल्ड एज को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें वीडियोज को लाइक और सेर करें ताकि इत्यास विशेश सम्मंदित मैतवपुन जो जान करें वो आपके फ्रेंड्स थक भी पहुंच सके और बेल आइकन दबाईएगा ताकि आपको ने नोटिफिकेशन मिले और आप एकजाम के अच्छे से तयारी कर सके तो जलिए पढ़ते हैं दक्सिन पूर्वी एसिया में भारतिय सेंस करती का विवरण दक्सिन पूर्वी एसिया में भारतिय उपनिवेसों की स्तापना के पणाम सुरूप वहां के सासन, समाज, भासा साहित्ते, धरम्यमकला, अधिबर भारती ततों का प्रभाव पड़ा और इनका संसिप्त विव्योनिस प्रकार से देखेगा सबसे पहले सासन पदत्ती भारती हिंदू राजों के ही समान दक्सिनी पूर्वी एसिया के सासक महाराज की उपादी धरन करते थे वे अपनी दैविय उत्पती में भी विश्वास करते थे चंपा के एक लेख में राजा को पर्थवी पर निवास करने वाला देवता कहा गया है वह परसासन का सरोचे अधिकारी होता था उसकी राजसबा एस्वरे एमसासन सोकत से परिपूर्णे होती थी भारती नरेसों के ही समान वे चत्तुरंगिनी सेना रखते थे महासेनापती सेना का सरोचे अधिकारी होता था समराट निरंकुस होते थे न्याय व्यवस्ता ही भारतिय थी सम्राड सिधान तहे निरंकुष होता था किन्तु व्यवारिक रोप में वह ऐसा नहीं था धरम सास्त्रों का ग्याता होने के कारण वह धर्म तथा नीती के अनुसार ही सासन करता था पढ़्जा पालन तथा रक्षन उसका परमू करतव था धरमिक होना सम्राड के लिए अनिवारिय था तथा वह समाज में वर्णा स्रम व्यवस्ता का सेंस्तापक भी था जावा में विसासक को देव सवरूब माना जाता था तथा म्रत्यू के बाद देवतों के सम्मान उसकी भी मूर्तियां स्तापित की जाती थी भारत्य सम्राजियों के सम्मान यहां के सम्राजे भी विभिन प्रांतों में विबाजित थे तथा राजपूत्रों को राज़े पाल बनाने की पर था थी समरार दीगविजे का आदर्स अपने सामने रखते थे समरार देश का सबसे बड़ा न्याय देश होता था वह दरमसास्त्रों के अनुसार न्याय का कारिय करता था मनू, नारद, रिता, भार्ग धरमसास्त्रों का अनुसरन किया जाता था अब देखे का आता है आपका समाज, तो भारतिय समाज के समान ही दक्सिन पूर्वी एसिया के समाज में भी हमें चत्तुर वाण व्यवस्ता के दर्शन होते हैं, ठीक है, इंडोनेसिया के लेखों में इसका उलेक मिलता है, भारतिय जाती व्यवस्ता का समाज में पर्चलन थ जावा के सहित्य तथा लेखों में ब्रामन तथा छत्रियों का उलेख मिरता है। तत्वा निंग नम विवार रमक प्राचीन जावानी रचना में चारों वन्नों की उत्पती ब्रह्मा के मस्तक, बाहु, जंग, जंगा तथा पैरों से बताई गई है। ये विवरण के पूरु सुक्त के विवरण पर आदारित है। चातुर वन्न के विवसायों का उलेख भी लेखों तथा गरंतों में मिरता है। वहां के समाज में वे ब्रामनों का पर्तिष्टित स्थान था। वे अध्यन अध्यापन में रत रहते थे। छत्रिये वन्न के लोग यूद यूद सासन के कारियों में भाग लेते थे। ब्रामनों तथा छत्रियों की गर्णा उचवर्ग में होती थी। दास परता का भी पर्सलन था। समाज में इस्तरियों की सिति समाजनक थी। पर्ता परता का पर्सलन नहीं था। इस्तरिया राजनितिक तथा सासन में भाग ल सकती थी जावा के सासक एरलंगर के लेक से पता चलता है कि वह अपनी रानियों के साथ राजसभ़ा में बैड़ता था इसी परकार विश्णो वर्दन के बाद उसकी पूतरी ने सासन चलाया था इस्तरियों को प्रियाप्त स्वतंदरता थी भारतिय महिलों के सम्मान उन्हें बिश्णो पति चुनने का दिकार था सत्ति पर्था भी पर्थली थी विवा को यहां भी भारत के सम्मान एक पवीतर धार्मिक सेंसकार माना जाता था प्रयह सवण विवाही ही किये जाते थे किन्तु कभी-कभी अंतरजाति ये विवा भी होते थे समाज के लोगों की भी भार्तियों जैसी ही थी संगीत, नाटक, मृत्ते, वादेक रिडा, आदी मनोविनोत के विविद साधन थे इस्त्री पुरिश दोनों ही आबूशन धारन करते थे चावल यहां के निवाशों का मुख्ये खाद दे था मदिरा पिने तथा पान खाने का भी पर्शलन था, मीरना, मृदंग, सितार, बांसूरी, आदी प्रमुकवादे यंतर थे इस्त्रिया समुहिक नरते करती थी, सत्रंज का खेल भी समाज में पर्शलित था नाटकों का भी अभिने होता था, लोग कटकूतलियों के नास द्वारा भी मनोरंजन करते थे भासा तथा साहित थे दक्सिन पूरव एसिया के विबिन राज्यों में भारत की संस्कृत भासा का व्यापार परचार परशार था कमबुज, चमपा, जावा, सुमात्रा, बोर्नियों आदिसे संस्कृत भासा में लिखे गए लेक प्राप्ते होते हैं लेकों की सहली काव्यात्मक है तथा इनमें संस्कृत के प्रहे सभी छंदों का प्रियोगी मिलता है इनके लेक संस्कृत व्याकरण के नियमों से पूर्ण प्रिचित लगते हैं अब बिलेकों से पता चलता है कि इन डेसों में वेद, वेदांद, स्मर्ती, रामायन, महाभारत, पुराण, अधिवराहमन गरंतों के साथ ही साथ विविन बोद एम जैन गरंतों का अधियन किया जाता था कालिदास का भी वहां के साहिते पर गयरा परभाव दिखाई देता है भारती स्मर्ती तथा पुराणों पर आधारी भी अनेक गरंतों का पणयन किया गया अर्जुन विवाह की वहां के नरेश विद्वान एम विद्वानों के आस्रेदाता थे जावा के निवाशियों ने नए केवर सेंस्कृत का अधियन किया अपितु इन्होंने भारती साहिते के अनुकरण पर अपना एक विश्त्रित साहिते निर्मित किया जिसे इंडो जवानी साहिते कहा जाता है लगबग पांच वर्सों तक इस साहिते का विकास होता रहा जावा में महाभारत के आधार पर अन्य गरंथों की भी रचना हुई जिन में अर्जुन विवा है भारत यूद स्मर्दहन सुमन सान तक आदी उलेखनिय है रचना एरलंग जो एक हजार उन्निस से बैयाली सिस्वी में हुई थी के सासनकाल में हुई थी ठीक है और कडिरी राची के समय कृष्णा आयन की रचना हुई थी जिसमें कृष्णन द्वारा रुकमनी हरन तथा जरा संग के वद की कथा है रगुवंस के आदार पर सुमन सान तक लिखा गया श्मर दहन का आधार कालिदास का कुमार संबव है महाभारत के उद्योग बिसम, द्रोण, कार्ण, सल्ले, आधि परवों के आधार पर भारत यूद नाम गरंद की रचना की गई इस परकार जावानी साहिते मूल भारतिय रचनाओं उनके अनुवात आधि से भरा पड़ा है अगला ता धर्म और धार्मिक जीवन दक्सिन पूर्वी एसिया के विविन देशों में ब्राह्मन तता बोध धर्मों का बोलबाला था बर्मा तता श्याम में बोध धर्म का परसलन था जबकि अन्य देशों में पोरानिक हिंदू धर्म ही विशेश रूप से लोग पिरिये था पोरानिक देवताओं में सिव, विश्णू तथा बर्मा विशेश लोगपिरिये थे शैव दरम तो महा का राजधर्म था सिव की पूजा लिंगों तथा मूर्तियों दोनों के रूप में की जाती थी सिव के रोद्र तथा सो में दोनों रूपों से जवानी परिचित थे महादेव तथा महाकाल के नाम से उनकी पूजा की जाती थी दोनों रूपों की मूर्तियां विबिन स्थानों से मिलती है महादेव की सक्तिदेवी, महादेवी, पार्वती अथ्वा उमा की भी उपासना की जाती थी दुर्गा अथ्वा महाकाली की पुजा भी होती थी सीव पार्वती के पुत्र गणेश तता कार्ती के एको भी जावा में देव रूप में पुजा जाता था गडेश की मानिता विग्ने विनासक के रूप में थी विश्णों की पुजा नारायन, पुरुशोतम, मादव, आदिनावों से की जाती थी कई स्थानों से विश्णों की चतुरभुजी मूर्तियां भी प्राप्ति होती है उनके पर्तिक के रूप में शांक, चक्र, गड़ा, पद्म का अंकर मिलता है चंपा से सेशनाक पर सयन करते हुए विश्णों की मूर्ति प्राप्त होती है कमबुज का अंकोर वाट इस्थित, विश्णों मंदिर वहां उनकी लोगपियता का जीता जागता प्रमान है क्रिश्ण राम, मतश्य, वारा है तथा नरिश्य है अवतार के रूप में भी विश्णों मंदिर वहां उनकी लोगपियता का जीता जागता प्रमान है कृष्ण, राम, मतस्य, वारा तता नरिशे हैं अवतार के रूप में भी विश्णू की मूर्तियां बनाई गई जावा के निवासी इन अवतारों संबंदी विभिन पूराने कताओं से परिचित थे सीव तता पूरान के अलावा ब्रह्मा की भी पुजा होती थी मूर्तियों में उनके चार मुख दिखाए गए हैं जो हंस पर विराजमान हैं तता विश्णू के अलावा ब्रह्मा की भी पुजा होती थी मूर्थियों में उनके चार मुख दिखाए गए हैं जो हंस पर विराजमान हैं तदा अपने हाथ में माला, चमर, कमल तदा कमंडल धारन किये हुए हैं ब्रह्मा के सक्ति सर्श्वती की भी मूर्थी मिलती है तिनों देवताओं को एक साथ मिला कर त्री मूर्थी कहा गया तदा इस रूप में भी उनकी पूजा का परसलन था इन देवताओं के अलावा कुछ अन्य भारते देवी देवताओं जैसे यम, वरुन, अगनी, इंद्रे, कुबेर, सूर्य, चंदर, आधी की पूजावी दक्षिनी पूर्वी एसिया के विभिन भागों में परसलन थी बोध धरम के विभिन समपर्दा जैसे हीनियान, महायान, वजरियान अधी का भी दक्षिनी पूर्वी एसिया के देशों में परसलन था इस सिंग्य अनुसार स्री विजे बोध रम का पर्मू के अंद्रे था वहें लिखता है कि यह धर्मन दक्षिनी पूरी एसिया के दिविपों में दूर दूर तक फैल चुका था तता दस से अधिक देशों में सरवास्तवाद यस फैला था जबकि कुछ भागों में महायान मत का भी परचार था आठवे स्ताबदी से महायान मत की परधानता हो गई और यह मलाया के अलवा सुमात्रा था जवा में दूर गती से फैल गया बोध दर्म के परचार परचार में सहलेंदर सांसकों का महान योगदान रहा जवा का बोरो बुदूर स्थूप वहां बोध दर्म की लोगपिरियता का सुचक है विबिन रूपो में बुद की मूर्तियां प्राप्त होती हैं सभी दर्मों में पारस प्रीक सामन्ज़स से था इस समये हिंदू तता बोध देवतवों को स्यूंग्द करने का प्रियास किया गया सिव विष्णू तता बुद को परस पर स्यूंग्द कर पूज बलवत्ती हो गई संसेप में हम यह कह सकते हैं कि भारत के जैन द्रम की शिवाय अन्य सभी द्रमों का सुदूर पर्व में व्यापक परचार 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 था वहां के निवासी वैदिक येग्यों का भी अनुस्ठान करते थे तता दानादी द्वारा पूर्यर जन में विश्वास रखते थे रामायन तता महाभार जैसे गरंथों का नियमित पाठ भी किया जाता था अगला आता है कला दक्सिनी पूर्वी एसिया की कला के परतेक अंग पर भारतिय कला का स्पस्टे में व्यापक परभाव परिलक्सित होता है परसित कलावित कुमार स्वामी ने तो दक्सिनी पूर्वी एसिया की कला को भारतिय कला का ही अंग माना है नगर निर्मान इस्तापत्ते तता मूर्तिकल्ला के छेत्र में भारतिय फ्रभाव अपेक्षाकर अधिक दर्शनिय है दक्सिन पूर्वी एसिया के परसिन नगरों में अंकोर थों विशेश रूप से उलेखनी है जो कमपूच राजे की राजदानी थी इसका निर्मान भारतिय नगरों की पदत्ती पर हुआ था यहें एक वर्गाकार नगर था जो चारों ओर से गहरी खाई तता पत्थर की दिवारों से गिरा हुआ था नगर में परवेश के निमित खाई के उपर पांच पूलों का निर्माण किया गया इन पूलों से लगे हुए पांच उंचे शिखरों वाले तोरण द्वार थे नगर के भीतर भवे एवं अलंकरित महर मंदिर दिता शरोवर बने हुए थे इस प्रकार अंकोर थोम नए केवल कंबुच का अपितु संपून प्राचीन विश्व का एक सुन्दर नगर था दक्सिन पूर्वी एसिया की वास्तुकला के अंतरगत हमें जावा के बोरो बुदूर इस्तूप कंबुच के अंकोरवाट मंदिर बर्मा के आनंद मंदिर तता चंपा के मिशोन एवं पोन नगर के मंदिरों का मुख्य रूप से उले कर सकते हैं जावा इस्तित बोरो बुदूर का विशाल बोध इस्तूप वस्तूत विश्वय के अत्यूत करश्ट रचना है इसका निर्मान शलेंदर राजों के सरंक्षन में 750-850 इस्तूप के मद्दे हुआ था इसमें कुल नो चबूत्रे हैं पतेक उपरी चबूत्रा अपने निचले से छोटा होता गया है सबसे उपरी चबूत्रे के मद्दे घंठा क्रेती का स्तूप बनाया गया है जो संपोन निर्मान को आच्छादित करता है नो चबूत्रों में से 6 वर्गाकार तता उपर के 3 गोलाकार हैं उपर के 3 चबूत्रों पर 72 इस्तूप निर्मित हैं जिनके ताखों में बूद परतिमाये स्थापित की गई हैं नीचे के चबूत्रों की दिवारों पर जातक कथाऊं तथा अन्य बोध गरंतों से लिए गए अन्य दर्शियों का कलापून अंकन हुआ है चारों दिशाओं में उपर जाने के लिए सीडियां बनाई गई है कुल मिलाकर बोरो बुदूर्द एक अत्यंत भव्वे रचना है मजूमदार ने तो इसे संसार का आठवा महान आस्षरिय कारना उचित समझा है वरियत्र भारत के हिंदू मंदिरों में कमबूज अर्थात कमबोडिया के अकोरवाट का विश्णू मंदिर विशेश रूप से उलखनी है इसका निर्माण 1125 इस्वि में कमबूज के राजा सूरिय वर्माद्वित्य दुआरा करवाया गया था ये संपूर मंदिर पत्थर का बना हुआ है दाई मील के घहरे में इस्तित इस मंदिर के 4 और 650 फीट चोड़ी तता दाई मील लंबी खाई है मंदिर में जानने के लिए 40 फीट चोड़ा एक पूल बनाया गया है मंदिर 3000 फुट की चोकोर पत्थर की मेड़ी अर्था चबबुत्रे पर बना है परवेश त्वार से अंदर जाते ही लगबग आधे मील की परिदी में बनी एक लंबी वित्थी अर्थात गैदरी वित्थी है यह मंदिर का परदक्षिना पत है मंदिर का गरब गरह उंचे स्थान परिस्थित है जिस पर पहुंचने के लिए सेंडिया बनाई गई है मंदिर के बीच का सिखर सबसे उंचा है तता चार कोनों पर चार अन्य सिखर बनाए गए है पूरे मंदिर के निर्मान में कहीं भी चुने अथ्वा पलस्त का प्रियोग नहीं मिलता है मंदिर अपनी मूर्तिकारी के लिए भी परशित है इसके दिवारों पर पोराने कथाओं का अंकन चित्रों द्वारा किया गया है रमाइन की संपूर कथा यहां उतकीर मिलती है साथी साथ राजाओं, सनिकों, आधिका भवे यह कलापूर अंकन प्राप्थ होता है अंकोर वाट का मंदिर मध्य खालिन हिंदू स्तापत्य की एक उतकरिष्ट रचना है सतापदियों की प्राकर्तिक आपदाओं की उपेक्षा करते हुए आज भी अपने सुदर्दायों भवेता को सुरक्षत किये हुए है बर्मा के पगान में इस्तिद आनंद मंदिर की वास्तुकला का एक उतकरिष्ट नमुना है ये 564 फिट के वर्गाकार प्रांगन में स्तित है मुख्य मंदिर का निर्मान इंटों से हुआ है मद्दे में बुद्ध की विशाल मूर्ती है तथा मंदिर की दिवारों पर बुद्ध के जीवन से सम्मंदित तथा जातक गरंथों से ली गई बहु संक्य कथाओं का भवे एम कलापूर अंकन हुआ है संपोर मंदिर भारती धंग से निर्मित किया गया है इन मंदिरों के अलावा चंपा के माईसोन तथा पोनगर अंकोर थोम का बायो मंदिर जावा का लोरो जोंगरम मंदिर आदिवी सुदूर पूर्व के हिंदू वास्तूर चता स्थापत्य के अनूठे उधारन है इन सब को देखने के से स्पर्ष्ट हो जाता है कि इनका दिर्मान भारती कलाकारों नहीं किया होगा बंदिरों के अलावा विबिन स्थानों से बुद, भोधिस्त, विष्णू, सीव, बर्मा, लक्ष्मी, गने, स्कार्तिके, आते देवी देवतों की बहुत संक्यक मूर्थियां भी प्राप्त होती है जो दक्षिनी पूर्वी एसया में हिंदू दक्षिन कलाके व्यापक परचार-परसार की सबर साक्सी हैं इस परकार दक्षिन पूर्वी एसया की सभेता भारती है, सभेता चे पूंटिया परपावित है और थी ठीक है तो देखिएगा इस वीडियो में हमने अच्छे से भार्त और दक्षनी पूर्वी एसिया के मद्य जो परमप्राओं का दान परदाना उसके बारे में जानकरी प्राप्त की आगे भी आपको इसी प्रकार से वीडियो देखने को मिलेंगे तो बने रहें यूटूब चनल इंडिया ओल्डेज पर